दोस्ता अगर आप Instagram यूजर हो तो आपने बिल्कु सही वीडियो पर किलिक किया है काफी टाइम से मेरे पास Instagram पर मैसेज आ रहे थे अगर आपने किसी दूसरे फोन में अपनी ID लोगिन कर दी है तो आप उस दूसरे फोन में से अपनी ID लोगाउट कैसे कर सकते हो बिना उस फ आपको फुरिटेल ने बताने वाला हूं तो उसके लिए आपको करना क्या होगा आपको इस प्रोफायल वाला इकन पर क्लिक कर देना है फिर उसके बाद आपको सेटिंग्स औड और प्राइवेसी पर किलिक कर देना है फिर उसके बाद कुछ ऐसां अंटरफेस आएगा फिर आपको अकाउunt सेंटर पर क्लिक कर देना ए color Samoo इंटरफेस देखने के आपको फिर उसके बाद आपको करना क्या होगा आपको जो यहाँ पर किलिक करना password and security पर तो देखिए मैंने यहाँ पर भी click कर दिया है फिर उसके बाद देखिए एक option नजरा रहा होगा where you are logged in तो आपको यहाँ पर click कर देना है तो देखिए मैं यहाँ पर click कर देता हूँ जैसे आप यहाँ पर click करोगे तो यहाँ पर आपकी जो device है मतलब कहा कहा लोगी नहीं मतलब कौन कौन से device में लोगी नहीं यहाँ पर आपको आपको यहाँ पर click कर देना है जैसी आप यहाँ पर click करोगे तो कुछ ऐसे इंटरफेस आ जायेगा फिर जितने भी जहाँ जहाँ आपका Instagram account login होगा वह यहाँ पर सो हो जाएंगे वह devices यहाँ पर आपको दिखाई देंगे इस भी device से आप जो logout करना चाहते हो वह आप यहाँ से select कर सकते हो अब देखी जैसे मैं इस वाले से logout करना चाहते हूँ जो यह लिखा है Android तो आपको यहाँ पर click करना है फिर उसका logout पर click कर देना है देखे द्वार से logout पर आपको click कर देना है अब देखे रिमूव हो जाएगा मतलब वहाँ से logout हो जाएगा देखे रिमूव हो चुका है logout हो चुका है तो इस तरह से जो है आप बिना चुए मतलब उस सामने वाले परसन की phone को आप logout कर सकते हो अगर आपकी Instagram ID लोगिन है तो कैसी लगी आपको वीडियो प्लीज कमेंट बॉक्स में जुरू बताएं अगर आपको कुछ मीटाउट है इंस्टेग्राम फेस्बुक वोट्सप से लेटेड तो मेरे पास इंस्टेग्राम पर मैसेज कर सकते हूं मेरी आडिया संकीत 1666 तो अगर आपको वीड सकते हूं